Hello friends, Surin solid construction में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सूजा सुरीन और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिज़ाइंस जो आपको हेल्प करता है आपका नया घर बनवाने में। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप मेरा चैनल पहले से देखते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर कर दें। तो आज का ये जो वीडियो है वो 25 बाई 25 फीट में बना हुआ है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ 625 स्क्वायर फीट में दो कमरों का ये घर है। आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरती से इसको डिज़ाइन किया गया है और जो आप वास्तु की बात करें तो वो भी बिल्कुल ध्यान रखकर ये घर बनाया गया है। तो ये आपका फ्रंट लुक है और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ से आप एंटर करेंगे स्टेयर्स के नीचे ही जस्ट एंटर करने का जगह है और सात फीट बाई दस फीट छः इंच में ये स्टेयर्स बने हुए हैं। तो यहाँ से जैसे ही आप एंटर करते हैं तो आपको राइट साइड में स्टेयर्स दिख जाएंगे जो कि क्लॉकवाइज हैं और स्टेयर्स जो कभी भी बनवाएं तो आप क्लॉकवाइज ही बनवाएं। तो उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ चार फीट की आपको यहाँ एंट्रेंस देखने को मिलती है। उसके बाद यहाँ आपको डाइनिंग हॉल, लेफ़्ट साइड में डाइनिंग हॉल दिख रहा होगा, ये आपका डाइनिंग हॉल दिख रहा है। और जो राइट साइड है वहाँ पे आपको एक कमरा दिख रहा होगा। तो ये एंट्रेंस है, ये आपका लेफ़्ट साइड डाइनिंग हॉल और राइट साइड जो है वो आपका एक बेडरूम दिख रहा है। ये जो आपका सीढ़ी है वो छः फीट बाई दस फीट छः इंच में बना हुआ है, आपको हम मेज़र करके बता दें। उसके बाद आपको एक बेडरूम दिखता है जिसके साथ अटैच बाथरूम भी है। तो इस बेडरूम का जो साइज है वो आप देख सकते हैं कि 10 फीट बाई 12 फीट है और उसके साथ जो अटैच बाथरूम है उसका जो साइज है वो पाँच फीट सात इंच बाई सात इंच है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये आपका हॉल दिख रहा है। तो हॉल की मेज़रमेंट जो है वो आपकी यहाँ आप देख सकते हैं नौ फीट छः इंच बाई दस फीट छः इंच का हॉल आपको देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता रखा था कि ये 2bhk का है, तो ये आप देखिए कि एक किचन है। ये किचन की लंबाई जो है वो आपको नौ फीट छः इंच बाई सात फीट का आपको किचन भी देखने को मिलता है और 2bhk का है। तो ये आपको हम दूसरा जो रूम है उसका मेज़रमेंट भी बता चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कि दूसरा मेज़रमेंट है दस फीट बाई तेरह फीट का दूसरा जो कमरा है वो है और इसके साथ अटैच बाथरूम है। ये भी आपको चार फीट बाई पाँच फीट सात इंच का देखने को मिलता है। तो दो अटैच बाथरूम है, कॉमन बाथरूम नहीं है क्योंकि स्पेस की कमी है और दो कमरे हैं तो दो कमरों के लिए अलग-अलग से बाथरूम है ऑलरेडी, तो किसी और को ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरती से ये घर बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये प्लान हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। और अगर क्या आपके पास भी 25 बाई 25 फीट का ज़मीन रहता तो आप इस तरह से प्लान कराना पसंद करते। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए मेरा चैनल देखते रहिए और मेरे वीडियोस को लाइक करते रहिए। Thanks for watching.